Hello friends, welcome back. Friends, A plus grade panel का नाम तो आप लोगों ने डेफिनेटली सुना होगा, काफ़ी फेमस था, काफ़ी चलन में था। 2029 से लेकर 2021 के एंड तक ऑलमोस्ट सभी बजट ब्रांड के कैटेगरी में हमें a+ Grade Panel ही देखने को मिलता था। लेकिन आजकल जो है a+ Grade Panel बिल्कुल ऐसे गायब हो गया है जैसे कि गधे के सिर से सींग गायब हो जाते हैं। यानी कि आजकल किसी भी ब्रांड के टीवी में आपको a+ Grade Panel देखने को नहीं मिलेगा, जो कि 2021 से लेकर 2021 तक ऑलमोस्ट सभी बजट कैटेगरी के ब्रांड अपने टीवी की स्पेसिफिकेशन शीट में लिखकर देते थे कि हमारे टीवी में a+ Grade Panel use किया गया है। और इस a+ Grade Panel ने काफ़ी लोगों को कंफ्यूज कर दिया था कि आखिर ये a+ Grade Panel कैसे वर्क करता है, कैसी इसकी पिक्चर क्वालिटी होती है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, इसका जो पिक्सल स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से डिजाइन किया गया है। Basically a+ Grade Panel कोई डिस्प्ले टेक्नोलॉजी नहीं थी, जैसे कि आईपीएस डिस्प्ले टेक्नोलॉजी होती है या फिर वीए डिस्प्ले टेक्नोलॉजी होती है या फिर टीएन डिस्प्ले होते हैं या फिर पीएलएस डिस्प्ले होते हैं या फिर एडीएस डिस्प्ले होते हैं। तो a+ Grade Panel कोई डिस्प्ले टेक्नोलॉजी नहीं थी, ये एक ग्रेडिंग सिस्टम था। जब कोई डिस्प्ले पैनल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में डिस्प्ले बनाई जाती हैं तो वहाँ पर उनकी बाद में लैब टेस्टिंग की जाती है, क्वालिटी चेक की जाती है कि इनकी पिक्चर क्वालिटी कैसी है, इनकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्या इनमें कोई लैग देखने को मिल रहा है, ये किस तरीके से कलर प्रोड्यूस कर रहे हैं, इनमें कोई बैकलाइट ब्लीडिंग का इशू तो नहीं है, कोई स्क्रैच तो नहीं है, कहीं कोई पिक्सल डेड तो नहीं है, पूरी तरीके से पैनल एकदम अलाइन है और एकदम परफेक्टली वो वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से उनको काफ़ी सारी उनके पैरामीटर होते हैं, उनको चेक किया जाता है और उसके बाद में इन्हें अलग अलग छः कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, जैसे कि A plus, A, A minus, B plus, B, B minus, C plus, C, C minus. तो इस तरीके की छह कैटेगरी में इन पैनल्स को डिवाइड किया जाता है इनकी लैब टेस्टिंग करने के बाद में। तो यहाँ पर जो ए प्लस कैटेगरी है ये हाईएस्ट क्वालिटी होती है, यानी कि ए प्लस कैटेगरी में जो पैनल छटनी करके लाए जाते हैं वो एकदम हाई क्वालिटी के होते हैं, उनमें कोई भी डिफेक्ट नहीं होता है, कोई ब्लीडिंग का इशू नहीं होता है, किसी तरह की कोई स्क्रैच नहीं होती है, कोई उनमें जो पिक्सल डेड हो जाते हैं वो उसमें नहीं होता है। मतलब किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम जिस पैनल में नहीं होती है उन्हें ए प्लस कैटेगरी में रखा जाता है और इन्हें ही बेसिकली बोला जाता है a+ Grade Panel. इसके बाद में ए और ए माइनस कैटेगरी के जो पैनल होते हैं उनमें बहुत ही माइनर से बहुत ही मामूली से डिफेक्ट होते हैं जो आपको आंखों से नज़र नहीं आते हैं, आंखों से आप उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, वो लैब टेस्टिंग में ही निकल कर आते हैं। तो ऐसे पैनल को ए और ए माइनस कैटेगरी में रखा जाता है और इन्हें थोड़े से कम प्राइस में बेच दिया जाता है। जो बहुत ही ब्रांड सस्ते टीवी बनाते हैं, बहुत ही कम प्राइस में आपको टीवी देखने को मिलेंगे, तो ये लोग वो पैनल परचेज कर लेते हैं क्योंकि उनमें कोई डिफेक्ट ऐसा नहीं होता है जो कि आपको आंखों से नज़र आ पाए। तो ये अपने टीवी में उनको इंस्टॉल करके और उनके टीवी मैन्युफैक्चरिंग करके सेल करते हैं। हालांकि ऐसे पैनल कौन-कौन ब्रांड यूज़ करता है वो आइडेंटिफाई करना काफ़ी मुश्किल है। इसके बाद में जो बी प्लस, बी और बी माइनस कैटेगरी है, इसमें जो पैनल होते हैं तो इनमें बहुत ही मामूली से डिफेक्ट होते हैं जो कि लैब टेस्टिंग में तो आते ही हैं, बाद में आप सामने आंखों से भी उनको देख सकते हैं, जैसे कि उनका प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं है, उनमें थोड़ा सा बैकलाइट ब्लीडिंग का इशू आ रहा है या उनमें कोई स्क्रैच है या कोई उसमें कलर प्रोड्यूस वो ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, तो छोटे मोटे माइनर से डिफेक्ट होते हैं जो कि रिपेयरेबल होते हैं, तो उनको बी प्लस बी और बी माइनस कैटेगरी में रखा जाता है और उनको जो रिपेयर कर दिया जाता है या फिर उनको उनके जो डिफेक्ट हैं उनको दूर करके और उन्हें भी फिर सस्ते प्राइस में सेल किया जाता है। इसके बाद में जो कैटेगरी होती है सी प्लस सी और सी माइनस, इस कैटेगरी के पैनल को कहीं पर भी प्रोडक्ट में यूज़ नहीं किया जाता है, इनको रिसाइकिल करने में यूज़ किया जाता है क्योंकि इनके जो डिफेक्ट होते हैं वो रिपेयरेबल नहीं होते हैं, बहुत ही ज़्यादा उनमें डिफेक्ट आ जाते हैं मैन्युफैक्चरिंग करते टाइम पे, तो उनको फिर जो है अलग से रिसाइकिल करने के लिए उनको अलग छटनी कर दी जाती है। तो बेसिकली ए प्लस ग्रेड जो पैनल था तो ये कोई डिस्प्ले टेक्नोलॉजी नहीं थी, ये एक ग्रेडिंग सिस्टम था। तो एक ब्रांड का आ, यही एक तरीके से बताना था कि भाई हम हाईएस्ट क्वालिटी वाले पैनल अपने यूज़ कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने वहाँ पर सिर्फ a+ grade panel ही लिखना शुरू कर दिया था। वहीं पर जो डिस्प्ले टेक्नोलॉजी है ips panel या फिर va pabel, वो वहाँ पे लिखना बंद कर दिया था, जिसकी वजह से लोग जो है काफ़ी कंफ्यूज हो रहे थे। लेकिन अभी जो देखें 2022 से लेके और आगे अब जो टीवी आ रहे हैं कहीं पर भी आपको a+ grade panel देखने को नहीं मिलेगा, हमेशा जो है आपको va panel या फिर ips panel ही देखने को मिलेगा या फिर 4K UHD panel लिख दिया जाता है। और अभी जो कुछ ब्रांड है वो अपने नए नए नाम निकाल कर अभी भी लेकर आ रहे हैं और उन ही ब्रांड ने basically A plus grade panel सबसे पहले ईजाद किया था और मैं नाम नहीं लेना चाह रहा उनका। तो अभी उन्होंने कुछ ऐसे डिस्प्ले लगाए हैं अपने टीवी में जिनको उन्होंने अपना अलग ही नाम दिया है, तो उन्हीं का ये काम था। और अभी जो है मार्केट में कोई भी जो ब्रांड है वो a+ grade panel लिखना उसने बंद कर दिया है। अब ये बात समझ में नहीं आ रही कि आखिर उन ब्रांड्स ने ऐसा क्यों किया है, a+ grade panel लिखना आप क्यों बंद कर दिया है। क्या आप वो a+ grade panel use नहीं कर रहे हैं अपने टीवी में? जो ए और ए माइनस या फिर बी प्लस कैटेगरी के पैनल हैं, क्या वो अपने टीवी में यूज़ कर रहे हैं? आप कौन सा ब्रांड कौन सी कैटेगरी का पैनल अपने टीवी में यूज़ कर रहा है वो तो बता पाना मुश्किल है, आइडेंटिफाई करना मुश्किल है। अब आज मैं आप लोगों से ये चीज़ डिस्कस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अभी एक वेबओएस टीवी लॉन्च हुआ और कुछ दिन पहले, तो उनका मेरे पास में मेल आया था, आ, करीब एक डेढ़ महीना हो गया था उनका मेल आए हुए मेरे पास में कि इनको 43 इंच का 4K TV है, उसका रिव्यू करना है। मैंने उनको रिप्लाई कर दिया था, अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया था। उनकी आज ही मेरे पास में कॉल आई थी अभी दो तीन घंटे पहले ही, तो उन्होंने कहा कि हम आपको टीवी भेजेंगे। तो मैं ऐसी टीवी की डिटेल उनसे पूछ रहा था, मैंने कहा आपके टीवी में पैनल कौन सा यूज़ किया गया है? बोले a+ grade panel. मैं कहा a+ grade panel तो कोई टेक्नोलॉजी तो है नहीं, वो तो एक ग्रेडिंग सिस्टम है, पैनल कौन सा है उसमें, ips panel है, va panel है या कोई दूसरा पैनल है? बोले नहीं a+ grade panel है। मैंने कहा a+ grade panel तो एक वो तो कैटेगरी हो गई ना, एक तो वो ग्रेडिंग सिस्टम है, वो तो पैनल की क्वालिटी का सिस्टम है, वो कोई टेक्नोलॉजी तो नहीं है ना।
ips panel है आपके टीवी में या va panel है, आप मुझे ये बताइए, क्योंकि दो यही पैनल आजकल चल रहे हैं। तो बोले नहीं, हमारे टीवी में तो a+ grade panel है, आपको यही बताना है कि इसमें a+ grade panel है। तो मैंने उनसे कहा कि जो भी टीवी है आप मुझे भेज दीजिए, मैं उसको चेक कर लूँगा कि उसमें ips panel है या va panel है। तो उन्होंने कहा नहीं, आपको a+ grade panel ही बताना है। मैं कहा मैं उसको a+ grade panel नहीं बताऊंगा, मैं उसको a+ grade ips panel या फिर a+ grade va panel कहूँगा, जो भी उसमें होगा, ips होगा या va होगा। बोले नहीं, आपको a+ grade panel ही बोलना है। तो मैंने कहा सॉरी, तो फिर मैं आपका ये रिव्यू नहीं कर पाऊंगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर, और अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।